स्वागत है आप सबका हमारे चैनल CIVIL ke FUNDE पे। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम लोग एक पूरी कंप्लीट video series चला रहे हैं कि कैसे आपको prelims exam क्रैक करना है। हम लोग इसको एक्सप्लेन करने के लिए UPSC का सिविल सर्विसेज और IES की बात कर रहे हैं। IES में भी मैं सिविल इंजीनियरिंग की बात कर रहा हूँ, लेकिन ऐसा नहीं कि ये सिर्फ उनके लिए है, ये सारे लोग उस वीडियो को देख सकते हैं, अच्छे से अपनी strategy बना सकते हैं। ऑलरेडी हम लोगों ने दो वीडियो बना रखा है, उसका ही ये तीसरा पार्ट है। अगर आप लोग वो वीडियो देखोगे तो आपको और ज़्यादा ये वीडियो यूजफुल लगेगा। बाकी आप लोग यहाँ से भी कंटिन्यू कर सकते हैं। अब हम इसमें जो हम लोगों का मेन टॉपिक होने वाला है, जिसमें हम डिस्कशन करने वाले हैं कि हमको पेपर में कैसे अटेम्प्ट करना है, इस पर हम लोग बात करने वाले हैं। और ये strategy हमको पेपर में अप्लाई करने से पहले अपने test series में अप्लाई करनी है और उसको चेक करना है कि आपके लिए ये अप्रोच कैसे काम कर रही है। तो चलिए आगे हम लोग देखते हैं। जैसा कि मैंने पहले बताया था कि कोई भी exam को क्रैक करने का बेसिक ये है कि आपके पास नॉलेज और strategy दोनों की जरूरत है। विदाउट नॉलेज strategy का कोई काम नहीं है और बिना strategy के नॉलेज कोई काम नहीं है। तो दोनों का fifty fifty, sixty seven, sixty thirty, sixty forty का रेशियो लेंगे आप तभी सिलेक्शन होता है। नॉलेज तो आपका स्टडी से आएगा, अप्लाई करो उससे आएगा। जो strategy की बात है, हमने ऑलरेडी पहले वीडियो दूसरे वीडियो में कैसे exam को समझना है, कोई भी exam को क्या समझने का तरीका होता है, प्रीवियस ईयर का कैसे एनालिसिस करना है, वो हमने सारा बना के दिया था आपको, आप उसको देखिए। दूसरा वीडियो होगा कि आ, दूसरा वीडियो जो था उसमें आपको अपने आप को कैसे समझना है, हम लोगों ने उस पर बात की थी। ये आप कैसे करोगे, आप test series से करते हो, खुद जो सेल्फ प्रैक्टिस कर रहे होते हो और आप अपने पुराने अप्रोचों को देखते हो, फिर आप क्या करते हो, टेस्ट देते हो, फिर आप उसको एनालाइज करते हो, फिर से अप्लाई strategy बनाते हो, फिर से टेस्ट देते हो। ये साइकिल एक चलता है। आज का जो हम लोगों का मेन उद्देश्य है बात करने का, ये होगा कि कैसे Correct approach हो कि आप ऐसा अटेम्प्ट करें और इस तरीके से अटेम्प्ट करें कि आपके ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आए। तो अगर हम लोग बात करें क्या अप्रोच करेक्ट होनी चाहिए, तो ये अप्रोच जो है बेसिकली आपकी तीन चीज़ों पर डिपेंड करती है। एक तो आपकी एक्चुअल प्रिपरेशन कैसी है। जब आप दूसरा आपने वीडियो से आप एनालाइज करने का तरीका सीखो, उसमें मैंने बताया है कैसे अपने स्ट्रेंथ और वीकनेस को पकड़ा जाए, test series में कैसे आपको स्ट्रेंथ और वीकनेस पता चले, सेल्फ प्रैक्टिस से कैसे मालूम चलेगा। तो आपको अपनी प्रिपरेशन का ध्यान रखना है। वीक और स्ट्रेंथ एरिया आपके क्या है, आपको exam से दस पंद्रह दिन पहले अच्छे समझ में आ जाता है। बच्चे दस पंद्रह दिन में आप अपने नए टॉपिक को नहीं पढ़ सकते, आपको सिर्फ अपने स्ट्रेंथ और वीकनेसेस को ध्यान में रख के बैलेंस बना के चलना होता है। और तीसरा होता है कि क्वेश्चन का पेपर कैसा है। जैसे IAS का exam है या सिविल सर्विसेज का exam है, वो आपका थ्योरी पे ज़्यादा होता है, लेकिन इंजीनियरिंग सर्विसेज जो है न्यूमेरिकल पे होता है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा एडवांटेज मिल जाता है क्वेश्चन को सॉल्व करने का, सही ऑप्शन आपके पास अवेलेबल भी होते हैं। तो यहाँ पे थोड़ी सी कट ऑफ मैं बोलूँ पाँच दस परसेंट ऊपर भी हो जाती है, थोड़ी सी सीटें भी यहाँ पे कम है, तो इन सब चीज़ों का वजह। अब बेसिकली दो पूरे बच्चे जो भी exam देते हैं, कोई भी exam को देने के सॉल्व करने के दो तरीके हैं। एक होता है वन गो अप्रोच, एक होता है multiple go approach. One go approach में क्या होता है, आप शुरुआत से सॉल्व करते हुए लास्ट तक जाते हो, लेकिन जो मल्टीपल गो है उसमें आप एक बार लास्ट तक गए, फिर पीछे आते हो, फिर आते हो। मैं इस, इसको प्रेफर करता हूं। अभी मैं दोनों का कंपैरिजन करके बताऊंगा, आप लोग अपना देख सकते हो कि कहां पे कैसे क्या करना है, ठीक है।
जैसे कि देखिए, अगर हम लोग वन गो अप्रोच की बात करें तो उसमें क्या होता है कि वन गो अप्रोच में आप क्या होता है कि आप पहले क्वेश्चन से सॉल्व करना चालू कर देते हो, ठीक है, और आप लास्ट तक आप स्टार्ट करते हो पहले क्वेश्चन से और लास्ट तक उसको पढ़ते हो, हर क्वेश्चन को पढ़ते जाते हो, एनालाइज करते जाते हो, जितना एफर्ट लगा सकते हो आप उसको सॉल्व कर देते हो। इसका एडवांटेज क्या होता है, आपको बार बार क्वेश्चन के पे पढ़ने के लिए पीछे नहीं आना पड़ता है, पढ़े हुए क्वेश्चन को आपको समय वेस्ट नहीं करना होता है। इससे आपको मल्टीपल एफर्ट वाला जो एक क्वेश्चन पे दो तीन बार का समय जा रहा है वो बच जाता है। आप एक बार में जितना दे सकते थे आप दे देते हो, नहीं होता उसको काटते हो और आगे बढ़ जाते हो। डिसएडवांटेज क्या है, देखिए अब होता क्या है, जो एग्जामिनर होता है वो पेपर सेट नहीं करता है। पेपर सेटर अलग लोग होते हैं, एग्जामिनर अलग होता है। जो मतलब पेपर का क्वेश्चन बना रहा है, मेरा एग्जामिनर कहने का मतलब ये है, जो क्वेश्चन बना रहा है तो जो क्वेश्चन बनाता है वो सिर्फ क्वेश्चन बना के दे देता है। अब जैसे अगर आप लोगों ने अपने बोर्ड के exam दिए होंगे या थ्योरेटिकल exam दिए होंगे तो मोस्टली वहां पे एक ही सेट होता है। मान लीजिए सेट ए हो गया या कोई सेट एक्स वाई जेड हो गया, उसमें सबको एक क्वेश्चन शुरुआत से अंतिम एक जैसे, हर दो बच्चे हैं तो सबको एक जैसे क्वेश्चन मिलते हैं। उसमें क्या होता है, अगर आपको टफ मिला तो उसको भी टफ मिलेगा, आपको ईजी मिला तो उसको भी ईजी मिलेगा। लेकिन जब जो UPSC है या कोई भी examination है उसमें जम्बल्ड फॉर्म में पेपर किया जाता है, तो हो सकता है किसी एक बच्चे को टफ मिल जाए और किसी एक बच्चे को शुरुआत में ईजी मिल जाए। इससे क्या होगा, जो बच्चा टफ पा जाएगा और बाई चांस उसने शुरुआत के चार पांच क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पाए तो उसके ऊपर एक पैनिक सिचुएशन क्रिएट हो जाती है। वो स्ट्रेस में आ जाता है कि अरे मेरे से तो हो नहीं पाएगा, बहुत टफ पेपर आ गया। और वही सेम अगर कोई बच्चा बहुत ज़्यादा ईजी क्वेश्चन शुरुआत में पा जाता है, लगातार उसके सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं, तो वो थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंस में भी आ सकता है, थोड़ी सी केयरनेस उसके अंदर कम हो जाती है, अरे यार मजा आ रहा है, पेपर तो बहुत अच्छा, मैं सारा सॉल्व कर लूंगा। लेकिन दूसरा डिसएडवांटेज क्या है कि अगर आप टफ में लगे रह गए तो पॉसिबिलिटी है कि आपके लास्ट के क्वेश्चन छूट जाए। अब ईजी हो या टफ हो, नंबर तो क्वेश्चन का वेटेज उतना ही है, हर क्वेश्चन पे आपको एक नंबर या दो नंबर मिलने हैं बराबर, तो उस केस में पेपर छूटने के भी चांसेस ज़्यादा होती है। इसलिए क्या डिसएडवांटेज देख रहे हो आप, एक तो इजी क्वेश्चन के छूटने की पॉसिबिलिटी है अगर वो क्वेश्चन लास्ट में आपके सेट में आ गए हैं। दूसरी बात, वेस्टेज ऑफ टाइम हो जाता है। कैसे कि कोई कोई बच्चा शुरुआत में इजी क्वेश्चन करता गया, मीडियम टाइप के क्वेश्चन करता गया, तो वो दो घंटे में हो सकता है सत्तर क्वेश्चन अटेम्प्ट करे। आपने पहले अटेम्प्ट कर लिया तो आपने ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व समय दे दिया तो आप साठ ही क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाओगे, तो आपका अटेम्प्ट कम हो गया। एक तो अटेम्प्ट कम हो गया, ऊपर से इजी क्वेश्चन छूट गया, तो और बड़ा पाप है आप लोगों के लिए exam में, तो ये पाप ही मैं कहूँगा, ठीक है। और पैनिक बन जाता है अलग से, मेरा पेपर छूटा, समय जब कम बचता है तो ये चीज़ें आती हैं, तो ये डिसएडवांटेज है। अब हम अगर थोड़ा सा मल्टीपल गो अप्रोच की बात करें, इसका मेन तरीका ये है कि आपको दो से तीन बार में पेपर को सॉल्व करना है, मिनिमम दो से तीन बार आपको पेपर पढ़ना होगा। उसको भी पढ़ने का तरीका मैं बताऊंगा। इसका एडवांटेज क्या है, जो सारे डिसएडवांटेज आपके थे वन गो में वो सॉल्व हो जाते हैं। Possibility of leaving easy questions, कोई पॉसिबिलिटी नहीं, आप शुरुआत से अंतिम तक पूरा पेपर पढ़ लोगे, आपको पता चल जाएगा कहाँ पे इजी क्वेश्चन है कहाँ टफ है, तो आप इजी को तो ढूंढ के मार दोगे। Wastage of time can be avoided.
वेस्टेज ऑफ टाइम कहने मतलब एक पर क्वेश्चन पे जो आप टाइम एक्स्ट्रा वेस्ट कर दिए दूसरे कंपेरिजन, वो कैन बी अवॉइडेड कर सकते हो आप, और आपको पैनिक नहीं होगा क्योंकि आप सफिशिएंट अटेम्प्ट लेने लगोगे इस अप्रोच से। डिसएडवांटेज थोड़ा सा आपको ये लगेगा कि एक क्वेश्चन को आप बार बार पढ़ने आ रहे होगे, नहीं सॉल्व हुआ दोबारा पढ़ोगे, लेकिन ये आपके ओवरऑल एफिशिएंसी बढ़ाता है। इसलिए मैं बोलूंगा सबको ये मैं प्रीफर करूंगा मल्टीपल गो अप्रोच पे जाना। ठीक है, अब थोड़ा सा कैसे डिसीजन कराना है कि मल्टीपल गो अप्रोच में कौन सी strategy बनानी है, ये एक बेस होता है। जैसे कि मैंने बहुत पहले बताया आप लोगों को कि बिना एनालिसिस के हम लोग कुछ नहीं डिस्कस कर सकते हैं। कोई भी strategy बनाई जाती है उसके पहले कुछ एनालिसिस किया जाता है, एनालिसिस करना उसके पहले बहुत जरूरी है। तो मैंने एक स्टैंडर्ड exam की बात की है। स्टैंडर्ड exam से मेरा मतलब है जो एक स्टैंडर्ड एजेंसी है, लाइक UPSC हो गया, मैं इसको यही बेंचमार्क मान रहा हूं। तो इनका जो पेपर का बनाने का तरीका होता है उसको आप देखोगे, वो पांच भाग में क्वेश्चंस को बांटते हैं। इजी क्वेश्चंस होते हैं, मॉडरेट होते हैं, टफ होते हैं, वेरी टफ होते हैं, एक्सट्रीमली टफ होते हैं। अगर आप क्वेश्चन का वेटेज देखो, 10 से साढ़े बीस परसेंट आपको मिल जाता है इजी क्वेश्चन, 25 से 35% आपको बनाया जाता है मॉडरेट क्वेश्चन, टफ होता है 35 से 45, इजी को बनाते हैं 5 से 15, वेरी एक्सट्रीमली टफ क्वेश्चन होते हैं 0 से 10% होते हैं। अगर आपको कट ऑफ की थोड़ी बहुत जानकारी हो तो आपको पता होगा कि कट ऑफ 50 से 60 जाती है, तो यहां से आप almost most of the number पा सकते हो। इजी क्वेश्चंस होते हैं, ऐसे क्वेश्चंस जो भी मैं आगे कैटेगराइज करके भी बता दूंगा, उनका उद्देश्य होता है पेपर सेटर का या एग्जामिनर का कि हम आप prelims is not about just knowledge, वो ये भी देखता है कि आप क्या क्वेश्चन छोड़ने का तरीका जानते हो, आपके सामने जीवन में क्या समस्याएं आ रही हैं, या आपको जब जॉब करना है या आपको जब सर्विस करनी है उस समय कैसी चीजों को टैकल करना है। Mains is all about your knowledge, लेकिन prelims में strategy की थोड़ी सी नीड है। यहाँ पे नॉलेज थोड़ा सा कम होगा चलेगा, लेकिन strategy बहुत जरूरी है कि कौन सा क्वेश्चन मेरे ऊपर बाउंसर की तरह आ रहा है वहां पे छोड़ना है। कुछ बॉल बीमर होती है, नो बॉल होती है, उनको नहीं खेलना है। यहाँ पे फ्री हिट नहीं है, यहाँ पे आप फंस जाओगे उसमें, तो वो आपके माइंड के साथ खेलता है। तो इसलिए अगर आप देखो तो आपको ईजी और मॉडरेट क्वेश्चन ही अच्छे खासे नंबर दे देते हैं। फिर भी लेकिन अगर सिलेक्शन की बात है तो आपको बिना टफ क्वेश्चन सॉल्व किए सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। आपको टफ क्वेश्चन तो सॉल्व करने पड़ेंगे। जहां पे उन एग्जामों की मैं बात कर रहा हूं जहां पे कट ऑफ बस क्लियर करना होता है, मतलब उसका prelims में नंबर नहीं जुड़ना है, prelims का मेंस में नंबर नहीं जुड़ना है। लेकिन कुछ exam जैसे इंजीनियरिंग सर्विसेज है वहां पे मेंस में नंबर जुड़ता है, तो आपको थोड़ा सा वेरी टफ की तरफ भी जाना पड़ता है। एक्सट्रीमली टफ क्वेश्चंस डिजाइन ही नहीं किए जाते हैं सॉल्व करने के लिए। ये आपको ऐसे सिचुएशन में डालने के लिए होता है कि आप समझ सको कि आपको ये क्वेश्चन नहीं सॉल्व करना है। ठीक है, अगर और जो पेपर का एग्जामिनर बनाता है उसके पीछे माइंडसेट होता है कि 5 से 10-15% में आप इजी क्वेश्चन सॉल्व कर जाओगे। ये सारी सिचुएशन आइडियल बच्चे को मान के बनाई गई हैं कि एक बच्चा जिसको पूरा पेपर आता होगा वो उसको किसी पेपर पे इतना इतना समय लगना चाहिए इजी और उसके कंपैरिजन में। थोड़ा सा अगर हम सिविल सर्विसेज की बात कर लें तो देखोगे easy, moderate, tough, very tough, extremely tough का वेटेज कैसे है, प्लस माइनस 15 पर क्वेश्चन ये होते हैं इजी। 100 क्वेश्चन की मैं बात कर रहा हूँ, ये 200 नंबर का है, पर क्वेश्चन आपका 2 नंबर का होता है। मॉडरेट आपके 30 होते आते हैं, टफ आपके 40 से प्लस माइनस 5 ले लो, वेरी टफ ये और ये। तो जैसा कि मैंने बताया, इसकी कट ऑफ अगर हम मानते हैं 90 से 100 के बीच में जाती है जनरली, 110 भी आप मान लो, तो आपको 50 क्वेश्चन तो चाहिए। अब आप देख रहे हो 30 से 45 क्वेश्चन तो यहीं पे आपके मिल जा रहे हैं, ठीक है, लेकिन सिलेक्शन आपका नहीं होगा और आपकी 100% डिफिशियंसी हो ये भी कोई गारंटी नहीं है। लेकिन होता क्या है, हम एक्सट्रीमली टफ और वेरी टफ के चक्कर में इसमें पैनिक कर जाते हैं और यहाँ गलती कर जाते हैं। अगर मैं एक्सट्रीमली टफ और वेरी टफ को हटा दूं, 10 से 15 क्वेश्चन मैं हटा देता हूं, तो आपको आउट ऑफ 85 ही अब 50 नंबर पाना है। तो अब आप ये सोचो कि 85 क्वेश्चन में आपको 50 क्वेश्चन सही करना है, तो आपके पास पर क्वेश्चन का टाइम बढ़ गया, तो आप आराम से क्वेश्चन को पढ़ सकते हो, एनालाइज कर सकते हो और अच्छे से सॉल्व कर सकते हो, और बहुत पॉसिबिलिटी आप इसको क्रैक कर लोगे। सेम चीज अगर मैं इंजीनियरिंग सर्विसेज की बात करूं, यहाँ पे 150 क्वेश्चन होते हैं और 3 घंटे का पेपर होता है 200 नंबर का। ये मैं टेक्निकल वाले पेपर की बात कर रहा हूँ, जो CIVIL होगा, मैकेनिकल होगा, इलेक्ट्रिकल होगा। यहाँ पे आप देखोगे इजी क्वेश्चन 25 होते हैं, मॉडरेट 45 से 50 के बीच में होते हैं, टफ भी 55 हो गया, वेरी टफ आपका 5-15 हो गया, और ऐसे क्वेश्चन होते हैं ये। यहाँ भी अगर आप इजी और मॉडरेट सॉल्व करते हो तो आप ऑलरेडी अच्छे खासे रेंज में नंबर पा रहे होते हैं, लेकिन सिलेक्शन आपका फिर रुक जाता है। सिलेक्शन आपका टफ कराएगा और ब-, अच्छी, बहुत अच्छी रैंक लेके आनी है तो आपको थोड़ा सा वेरी टफ में भी जाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे prelims का नंबर जुड़ता है। एक्सट्रीमली टफ पे मैं बार बार कह रहा हूँ, जाने की कोई जरूरत नहीं है, जाने की कोई जरूरत नहीं है। इसको अगर आप एग्जाम में दिमाग में बैठा लेते हो कि मुझे नहीं करना है, ये छांटने का तरीका अगर आपको मालूम चल जाए तो आपका पर क्वेश्चन टाइम समय बढ़ जाता है, तो आप और इफिशियंसी से काम कर पाते हो। ठीक है, थोड़ा सा आगे चलते हैं। देखिए अब जो मैंने बात किया कि जनरली आप देखते हो कट ऑफ 50 से 60% की होती है, और इजी से मॉडरेट का ही जो मैंने दिखा दिया आपको 40 से 50% तो आपको इजी से मॉडरेट का ही वेटेज मिल जाता है। तो मैक्सिमम क्वेश्चन तो वहीं से आपको सही हो जाने चाहिए, आपको कोशिश करना है कि वहीं से हो जाए, लेकिन पॉसिबिलिटी क्या है कि बहुत कम है कि आप पूरा क्वेश्चन सही कर पाओ, क्योंकि सिलेबस बहुत बड़ा है, तो आपको थोड़े से टफ क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, जो कि मैंने बता दिया। अब दो एक टाइप के एग्जाम होते हैं। एक होता है एग्जाम ऐसा जिसमें prelims जस्ट क्वालिफाई, जैसे कि मैंने बात किया सिविल सर्विसेज में, तो यहाँ पे इजी और मॉडरेट और टफ क्वेश्चन ही इनफ है, आपको एक्सट्रीमली टफ वेरी टफ पे जाना ही नहीं है, ये एकदम ध्यान से रखिए। क्वेश्चन क्या छोड़ना है, जब ये स्टडी बन जाती है तो आपके नंबर्स ज्यादा आने लगते हैं, क्योंकि आप प्रेशर रिलीज करते हो। प्रेशर रिलीज करना इज वेरी मच इंपॉर्टेंट। अगर एस, अगर हम इंजीनियरिंग सर्विसेज की बात कर लें तो इसमें क्या होता है, क्वालिफाइंग नहीं होता, आपको नेक्स्ट स्टेज में इसका नंबर जुड़ता भी है। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो क्वालिफाई भी नहीं कर पा रहे, तो उनके लिए वेरी टफ मैं बोलूंगा थोड़ा सा आप छोड़ सकते हो। पहले आपका मन होगा कि नहीं मैं पहले prelims निकालूंगा, मेंस में काम कर लूंगा, तो आप वेरी टफ को थोड़ा सा लाइट कर सकते हो। लेकिन जो बच्चे चाहते हैं कि उनकी शुरुआत से ही उनको एज मिला रहे, उनको वेरी टफ पे भी जाना पड़ता है, जिससे आपको एडवांटेज मिल जाता है। एक्सट्रीमली टफ जो होते हैं क्वेश्चन, जो मैंने बहुत पहले से मैं बार बार बोल रहा हूँ, ये आपकी सिर्फ और सिर्फ strategy और प्रेशर हैंडलिंग एटीट्यूड को चेक करने के लिए बनाया जाता है कि आपका मेंटल स्केल हेल्थ क्या है, आपका नॉलेज की बजाय, क्योंकि ऐसे टॉपिक उठा के मार देगा आपके ऊपर जो आपने पढ़े नहीं होंगे और आप परेशान हो जाओगे मेरा क्वेश्चन छूट रहा है, मेरा क्वेश्चन छूट रहा है। कोचिंग में अगर आप test series दे रहे हो या कहीं भी कर रहे हो तो उनका सारा पढ़ाया हुआ exam में आता है, उनके पेपर में आता है। तो क्या होता है, आप सौ क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हो तो वहां पे हम नब्बे पंचानवे तक बहुत अच्छे बच्चे हो गए तो कर जाओगे, लेकिन exam में ऐसा पॉसिबल नहीं होता है मोस्ट ऑफ द केसेस में। थोड़ी सी अब ये बात आती है कैसे कोई क्वेश्चन डिसाइड किया जाए कि इजी है, मॉडरेट है, टफ है, वेरी टफ है, एक्सट्रीमली टफ है। सबसे पहली बात ये कि easy, moderate, tough, very tough, extremely tough, ये डिसाइड करता है एग्जामिनर, जो पेपर बना रहा है, जो क्वेश्चन सेट कर रहा है। आप नहीं डिसाइड करोगे। मैं आपको थोड़ा सा आपको यहाँ पे अजीब सा लगे लेकिन समझने की जरूरत है। एग्जामिनर के नजरिए में क्वेश्चन इजी होता है। अगर आपने वो टॉपिक पढ़ा है तो आपके लिए इजी है, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो आपके लिए टफ है। जैसे कि अगर मैं थोड़ा सा नॉन टेक बैकग्राउंड के लिए IAS की मैं बात करूं कि कोई बच्चा आर्ट्स का है, हिस्ट्री उसका ऑप्शनल है, और कोई बच्चा साइंस का है, उसका फिजिक्स वगैरह पे कमांड है। इस बच्चे से अगर पूछा जाएगा कि आप बताओ प्लासी का वॉर कब हुआ, तो इसके लिए तो बहुत इजी क्वेश्चन है, लेकिन साइंस वाले के लिए क्वेश्चन टफ हो सकता है क्योंकि इसका इंटरेस्ट उसमें इतना ज्यादा नहीं है। लेकिन साइंस वाले के लिए से अगर हम ये पूछ लें कि फोटोकेमिकल स्मॉग किसकी वजह से होता है, तो ये इसके लिए इजी होगा लेकिन इसके लिए टफ होगा। लेकिन जो एग्जामिनर चाहता है या exam मांगता है कि ये बेसिक चीजें थी, ये आप दोनों को पता होनी चाहिए, तो ये इजी कैटेगरी का क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन इजी एग्जामिनर के नजरिए में है, आप नहीं पढ़े हो तब वो आपके लिए टफ है, आप पढ़े हो तो आपके लिए इजी है। इस हिसाब से जो क्राइटेरिया मैं बांट रहा हूं एग्जामिनर के माइंडसेट से, वो ये है कि इजी क्वेश्चन वन वर्ड के होते हैं। सिंगल वर्ड में उसका पूछ लेगा कि जैसे आप कि फुल फॉर्म पूछ लेता है, कभी कभी नीति आयोग में था या प्रगति करके आ गया था इंजीनियरिंग सर्विसेज में भी, ऐसे IAS में भी आ जाता है। तो वो वन वर्ड के क्वेश्चन हो सकते हैं, वन लाइनर हो सकते हैं कि एक पूरा स्टेटमेंट दे दिया उसका सीधा आंसर क्या होगा। कोई डायरेक्ट कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन पूछ लिया कि सीआरआर का क्या मतलब है, कितना रेशियो आपको आरबीआई के नाम पे अपने पास रखना है, इस तरीके से। CIVIL इंजीनियरिंग की अगर बात करूँ या इंजीनियरिंग सर्विसेज की बात करूं कि सीधे पूछ लिया कि सिंगल ऑप्शन टाइप क्वेश्चन हो गया कि वाटर कंटेंट ड्राई मास होता है, या आपका स्पेसिफिक ग्रेविटी जो हो गई, या आप ये कहो कि जो डुपिक्स और आपका थिम्स थ्योरम है वो कहाँ अप्लाई करते हैं। कुछ कुछ उनके लिमिटेशन होती है। एक्टिव अर्थ प्रेशर में टेंशन क्रैक जनरेट होता है, पैसिव में नहीं होता है। तो ऐसे कुछ कुछ जो डायरेक्ट क्वेश्चन है। और या तो सिंपल क्वेश्चन पूछ लिया, न्यूमेरिकल की भी मैं बात कर लेता हूं कि डब्ल्यू वाटर कंटेंट निकालना है, W one upon W two आपको करना है, सीधे सॉल्व हो गया। तो कुछ क्वेश्चन आपको ऐसे मिलते हैं, ये इजी होते हैं। मॉडरेट में क्या होता है कि एक से दो क्वेश्चन ऑप्शंस को आपस में क्लब कर देता है एक ही क्वेश्चन में, ठीक है।
एक स्टेटमेंट दे देगा, दो स्टेटमेंट दे देगा, आंसर देगा वन और टू सही, टू और थ्री सही, बोथ और सही, नन ऑफ देम। ये आपका जब क्वेश्चन में अब आपको प्रॉब्लम क्रिएट करना, नॉलेज वही होगा, अब क्वेश्चन आपको टफ कर रहा है, मतलब उसमें डाटा ज्यादा भर रहा है, थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन बना सकता है उसमें, ठीक है, उसमें थोड़ा सा रीजनिंग की जरूरत होती है, लिटिल बिट एनालिसिस जरूरत होती है, थोड़ा सा लेंथी कैलकुलेशन दे सकता है। जैसे कि मान लीजिए आपका G plus S E upon one plus W one plus E upon gamma W, ये सॉइल वाले बच्चे समझ पाएंगे, मैंने एक फॉर्मूला बताया। इस तरीके से भी चीजें होती हैं। अब हम लोग थोड़ा सा बात कर लेते हैं वेरी टफ, आपको टफ पे बात कर लूं, इसमें आपको तीन चार कॉन्सेप्ट, जैसे आप वन टू थ्री वाला हो गया जो मैंने बताया ना, एक तो वन टू ऑप्शन होता है, वन टू थ्री, जहां ये क्वेश्चंस में ऑप्शन बढ़ते हैं वो टफ, वो कैटेगरी बढ़ने लगती है, वो क्वेश्चन की डिफिकल्टी बढ़ रही है, ठीक है, वहां आपको स्ट्रेस बनाया जा रहा है आपके ऊपर। इंटरमिक्सिंग ऑफ डिफरेंट कॉन्सेप्ट क्या होता है कि पहला स्टेटमेंट पूछ लिया किसी सॉइल का, दूसरा बाई चांस पूछ लिया आपको सॉइल से मिलता जुलता इरिगेशन का, हाइड्रोलिक्स का, ऐसे क्वेश्चन कभी कोई मिक्स कर देता है। वो वहां पे आपको मालूम है स्ट्राइक आउट करके कैंसिल करना होगा ना, ये कॉन्सेप्ट तो रिलेटेड नहीं, लेकिन वो बनाने का तरीका बता रहा हूँ। लेंदी फॉर्मूला और लेंदी कैलकुलेशन हो सकती है कि आपको दे दिया लोड कैपेसिटी डिजाइन कीजिए या न्यूट्रल एक्सिस डिजाइन करना है, एक्सिस, मैं CIVIL इंजीनियरिंग का एग्जांपल भी ले रहा हूँ जिससे कि वो भी बच्चे समझे, तो आप लोग इसे समझ सकते हो। वेरी टफ क्वेश्चन क्या होते हैं, वो ऐसे टाइप के क्वेश्चन होते हैं जो सिलेबस के अंदर तो होते हैं लेकिन जनरली उस डीपनेस में जाके क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। हर बार आपको कुछ क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे जो उस डीपनेस में नहीं होते, वो वेरी अनकॉमन टाइप टाइप के हैं, मतलब पूछा नहीं गया लेकिन वो क्वेश्चन है। अब जो बच्चे बहुत डीप में जाके एक्स्ट्रा नॉलेज इकट्ठा किए होंगे वो ये क्वेश्चन कर सकते हैं, लेकिन हर बच्चे को ये क्वेश्चन पे जाके समय नहीं बर्बाद करना है। यहाँ पे आपको नॉलेज ज्यादा, आपका अगर एनालिसिस करने का तरीका तो आप इस क्वेश्चन को पकड़ लेते हो। एक्सट्रीमली टफ मैंने बहुत पहले बताया, आप अपने नॉलेज के बेस पे, अपनी जितनी पढ़ाई बेस के उसके बेस पे डिसाइड कर सकते हो कि यार ये क्वेश्चन बिल्कुल न्यू कॉन्सेप्ट है, स्पेसिफिकली सब्जेक्ट ये कहीं मेंशन भी नहीं है सिलेबस में, लेकिन ये इनडायरेक्टली रिलेटेड होगा कहीं ना कहीं। सब आईसीटी एक सब्जेक्ट है आपका इंजीनियरिंग सर्विसेज में, जीएस पोर्शन, अब वो एकदम वास्ट बैकग्राउंड है, कोई भी टेक्नोलॉजी आप यूज कर सकते हो, तो आपको सिलेबस में साफ साफ नहीं दिखेगा, तो यहाँ पे ये वाली बात आती है, ठीक। अब कैसे अटेम्प्ट करने का तरीका होगा, बेस्ट अप्रोच क्या होगी अटेम्प्टिंग की, थोड़ी मैं बात करूँ तो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, आप लोग बने रहिएगा। ये पूरा वीडियो एक बार देखने के बाद आपको लाइफ के कोई भी एग्जाम हो, कोई भी ऑब्जेक्टिव एग्जाम को लेकर strategy आप बना सकते हो। जो मैंने बोला ना तीन बार में आपको जाना है, जो आपका फर्स्ट गो अप्रोच होगी वो क्या होगा, आपको पहले से पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करना है, सिर्फ देखना, लेकिन आपको पढ़ना है, क्वेश्चन को पलट, पेपर पलटना है, ऐसे वन टू थ्री फोर ऐसे देखते जाना है, लेकिन आपको पढ़ना सिर्फ वही क्वेश्चन है जो थोड़े से छोटे हों, जिनको पढ़ने में कम समय लगे, देखने में इजी हो आपके लिए। जैसे आप झटके में कोई बड़ा क्वेश्चन पढ़ोगे तो आपको एक समझ में भी आएगा कि दो तीन लाइन का है कि हाँ ये टॉपिक मेरा है कि नहीं, तो इजी नहीं है छोड़ दो तुरंत। ज्यादा लेंथी कैलकुलेशन मांग रहा है आपको आता है छोड़ दो, सिर्फ स्मॉल स्मॉल क्वेश्चन पढ़ो और उसको सॉल्व करने की कोशिश करो। ये मैं जो सारा केस बना रहा हूँ ये ऐसा मानो कि आपको पेपर पूरा आता है। मैंने बताया ना कि पेपर इजी मॉडरेट ऐसे होता है। अब इसकी पेपर की जम्बल्डनेस कैसे उसको स्टैगर्ड फॉर्म में बनाया गया उसको आप कैसे टैकल करो, तो आपको क्या करना है, पांच से पंद्रह परसेंट का टोटल टाइम खर्च करके आपको दस से बीस परसेंट क्वेश्चन आपको गारंटी इजी वाले इसमें हो जाएंगे। इससे एक एडवांटेज क्या है, इस तरीके से आप पहले से लास्ट क्वेश्चन तक चले गए, एक तो आपको पेपर का ओवरव्यू मिल गया कि पेपर में न्यूमेरिकल ज्यादा आया है, थ्योरी आई है, कॉन्सेप्ट आया है, कौन सा टॉपिक आया हुआ है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ क्वेश्चंस कैसा है, शुरुआत में इजी है, बीच में टफ है, सर्सन रीजन कहाँ पे है, ये चीज। और सबसे अच्छी बात तो आपको टॉपिक भी पता चल जाते हैं कि सॉइल यहाँ पे पूछा हुआ है, इरिगेशन यहाँ पूछा हुआ है, या इकोनॉमिक्स यहाँ पे पूछा हुआ है। मैं दो एग्जाम के साथ में बात कर रहा हूँ, इकोनॉमिक्स यहाँ पे पूछा हुआ है, पॉलिटी यहाँ पूछा हुआ है, ये पता चल जाता है। जो सेकेंड गो है इसमें आपको क्या करना है, आपको फिर बैक आना और पहले नंबर से फिर से स्टार्ट करना है। पहला सॉल्व हो चुका तो अच्छी बात है। अब आपको क्या करना है, आपको हर क्वेश्चन को बारी बारी से पढ़ना है, ठीक है, और उसको एक बार में सॉल्व करना है। यहाँ पे आपको ध्यान रखना, एक बार में अगर सॉल्व होकर आंसर आ गया तब ठीक है, नहीं आया तो उस क्वेश्चन वाले दो नंबर क्वेश्चन था तो उसको ऐसे गोला कर लीजिए आप। ये आपका एक मार्क करने का तरीका, आप कोई और तरीका ही कर सकते हो और मार्क करके आगे बढ़ जाइए। इस तरीके से करते करते आपको आगे बढ़ना है। सबसे जरूरी बात, जब आप पढ़ोगे क्वेश्चन समझ में आ जाएगा ये क्वेश्चन जो मैंने बताया एक्सट्रीमली टफ कि बिल्कुल मेरे आइडिया का नहीं, मैंने सुना तक नहीं इस क्वेश्चन, उस क्वेश्चन पे आपको तुरंत ऐसे क्रॉस मार देना, उस क्वेश्चन दोबारा आपको समय ही नहीं देना है, ये मैं बार बार कह रहा हूँ, ठीक। आपका आइडिया लग गया कि कौन क्वेश्चन मुझे छोड़ने हैं। फिर those are solve, अब जो क्वेश्चन आपसे सॉल्व हो जाते हैं वो आपके मॉडरेट टफ कैटेगरी में, कोई एक मिनट में सॉल्व होगा, कोई डेढ़ मिनट लेगा, समय ज्यादा ले रहा है तो क्वेश्चन टफ है, इजी ले रहा है तो मॉडरेट है। जो नहीं सॉल्व हो पाए वो आपका टफ और वेरी टफ वाला कैटेगरी का होगा। जो मैं टारगेट की बात करूं, इस सेकेंड गो में पहले वाले में दस से बीस का दिया, इसमें आपको पैंतालीस से पचपन परसेंट का काम कर लेना है अपना टोटल पेपर की मैं बात कर रहा हूं, और आपका यहाँ पे ऑलरेडी पचास से साठ परसेंट का समय ही जाना चाहिए एग्जाम का। जो टोटल ओवरऑल जब ये दो आपकी गो खत्म होगी तो आपके पैंसठ परसेंट क्वेश्चन सॉल्व होने चाहिए पैंसठ परसेंट समय में। यहाँ पे आपका टाइम और वो एकदम बराबर चलेगा, ठीक है। अब क्या है कि अगर ये एक सौ बीस मिनट का क्वेश्चन पेपर, अगर पेपर का समय कम है तो ये पेपर के समय की बात करें, यहाँ पे सौ क्वेश्चन है तो पैंसठ मिनट होगा, यहाँ पैंसठ क्वेश्चन होगा, और यहाँ अगर समय एक सौ बीस है तो आप उसका पैंसठ ले सकते हो, वो समय आपका पैंसठ मिनट से ज्यादा होगा, ठीक है। इससे क्या फायदा होता है, आपको एक आइडिया लग जाता है पेपर का, आपको ये पता चल जाता है कि आप इसके बेस पे पेपर का आइडिया तो लग ही गया अच्छे से, आपका एक आइडिया ये भी लग जाएगा आप कितना अटेम्प्ट कर पाने वाले हो, क्योंकि आपको कितने क्वेश्चन आपने कैंसिल कर दिए, कितने पे मार्क लगाया, कितने आपके सॉल्व हो गए, ये एक आइडिया आपको दे देता है। इससे आप अपना एक अटेम्प्ट का डिसाइड कर सकते हो, मुझे इतना तो अटेम्प्ट अब लेना है, ठीक।
थोड़ा सा आगे देखते हैं। अब जो थर्ड गो है उसमें आपको क्या करना है, आपको वो क्वेश्चन सॉल्व करने हैं जिसको आपने सेकंड में मार्क किया हुआ था, जो मैंने सर्किल से बताया, sorry sorry for the interruption, जो मैंने सर्किल से बताया कि आप ऐसे मार्क कर दोगे, ये क्वेश्चन आप आओगे थर्ड गो में सॉल्व करोगे। इसका बेनिफिट क्या होता है कि आपने ऑलरेडी इस पर समय दे रखा है, तो आप इसके बहुत नजदीक पहुंच चुके हो आंसर सॉल्व करने के, तो आप ये क्वेश्चन को फिर से अटेम्प्ट देते हो और आपको सॉल्व करना है। मैं बार बार कहूंगा कि आपको एक्सट्रीमली टफ पे नहीं जाना है। यहाँ पे मैं इसको दो पार्ट में बांटूंगा, थर्ड गो को कि दो पार्ट में बांटते हैं, ठीक। एक ये जब आपका टोटल पेपर का 80 से 85% टाइम हो, पेपर वहीं रोक दो, चाहे क्वेश्चन कितने भी सॉल्व हुए, आपको वहीं पेपर रोक देना है। टारगेट ये बनाना है तब तक 8 से 10% क्वेश्चन और सॉल्व हो जाए और 10 से 15%, वहां पे आपका 65% समय हो चुका था, 10 से 15% करोगे आपके 80% के रेंज में पहुंच गए और आपको तुरंत ओएमआर शीट को भरना चालू करना है। इससे बीच में क्वेश्चन नहीं भरना। यहाँ मैं ये भी बता रहा हूँ कि जो बच्चे साथ साथ भरते हैं उसमें समय ज्यादा वेस्ट होता है। आप तुरंत ओएमआर शीट को भरना चालू कीजिए और एक बार में भरिए, 2 से 3 मिनट का समय लगेगा, 2 से 3% मैं बोलूंगा। अगर 100 मिनट का क्वेश्चन है, 1.5 घंटे का पेपर है, 60 मिनट का, उसके हिसाब से समय लगता है क्योंकि क्वेश्चन पर डिपेंड करता है। यहाँ पे एडवांटेज ये होता है कि देखिए आपने मेहनत करके क्वेश्चन सॉल्व किया, लास्ट में क्या होता है भरने पे कुछ लोग 10 मिनट पहले भरते हैं, जल्दीबाजी में क्या हमारे पास भरने में समय लग गया, क्वेश्चन कुछ गड़बड़ हो गया, तो हमारा एक गलत क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन भी गलत कराता है, समय भी वेस्ट कराता है और दूसरे क्वेश्चन पे भी हमारे ओवरऑल स्कोर पे भी इम्पैक्ट डालता है। तो हमें अपने सॉलिड आंसर्स को पहले एकदम अच्छे से भर लेना है। आपने शुरुआत के 1.5 घंटे में जितना सॉल्व किया 85% टाइम में, वो आपका प्योर सॉलिड होगा, उसमें आपकी एफिशिएंसी बहुत अच्छी होगी। तो आपको भरने के बाद जो टारगेट होगा 70 से 80% आपका हो जाना चाहिए, 80% से 85% टाइम में क्वेश्चन सॉल्व हो जाए। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको बचे हुए क्वेश्चंस में उनको, अब आपका 20 से 30% बचा, इसमें से आपने एक्सट्रीमली टफ मान लीजिए 10% घटा दिया, अब आपको 10 से 20% क्वेश्चन ही सॉल्व करना है। आपके पास समय भी पर्याप्त है, 20 से 15, 15 से 20% आपके इसमें सॉल्व करते जाइए, सॉल्व कीजिए, तुरंत भरिए। इसके साथ क्या है कि ये क्वेश्चन बड़ी मेहनत से सॉल्व हो रहे हैं, इनको भर देना है, इसका समय ज्यादा लगा, इसको छूटने नहीं चाहिए। ये दो अप्रोच है। इससे फायदा क्या होगा, एक तो आपको टोटल क्वेश्चन अटेम्प्ट का आइडिया लग जाएगा, जो ही आप पहली बार जब फिल करोगे तो ये मालूम चलेगा आपने वहीं पे तुरंत गिन लीजिए कितने क्वेश्चन आपने रंग दिए, एक आइडिया लग गया कि भाई मुझे कितने बाकी हैं। आप अपना टारगेट आपने क्या बनाया था, मुझे 80-90 जाना था, तो आप अभी 70 कर पाए या 75 कर पाए, वो टारगेट आपका हो जाएगा। और आप strategy बना सकते हो आगे के, मन में बनाया ये कि मुझे करना है, तो फिर आप किस तरीके से सॉल्व करोगे वो देख लोगे। प्रेशर आपके ऊपर सॉल्व हट जाएगा कि समय कम बच रहा है, ओएमआर में सॉल्व कर पाऊंगा कि नहीं, रंग पाऊंगा कि नहीं, ये चीजें सॉल्व हो जाती हैं। ये जो केस मैंने बनाया है ये वो सारा चीज देखते हुए कोई बच्चा ऐसा जिसको पूरा पेपर आता है लेकिन वो अटेम्प्ट पूरा नहीं कर पा रहा, तो 80 से 90% अटेम्प्ट करने का तरीका है उस कंडीशन में जब आपको पेपर पूरा आ रहा हो, एक्सट्रीमली टफ को छोड़कर, मैं बार बार कह रहा हूं। लेकिन ऐसा केस क्या होगा, ऐसा नहीं होगा। ये मैंने एक एग्जाम्पल बनाया हुआ था इंजीनियरिंग सर्विसेज का लेके, ये पहले वीडियो में पूरा डिस्कशन हुआ है। ये मान लीजिए ये टेक्निकल का क्वेश्चन है, बच्चे ने टारगेट बनाया कि मुझे अटेम्प्ट करना है 120 क्वेश्चन, आउट ऑफ डेढ़ सौ। तो ये कैसे होगा ये भी मैं एक एग्जाम्पल से दिखाऊंगा आपको। अब जैसे देखिए कि मैंने बताया कि वहां से 80 से 90 परसेंट वाले के लिए तो मैंने strategy बना दी अटेम्प्ट की कि आपको क्या करना है। फर्स्ट गो में आपको 10 से 20 परसेंट इजी करना है 5 से 15 मिनट में। सेकंड गो में आपको 45 से 50 परसेंट कर लेना है। थर्ड गो में आपका 8 से 14 परसेंट होगा, 10 से 20 परसेंट समय लीजिए। यहाँ पे रंगिए आप तुरंत ओएमआर को और ये कीजिए। वेरी टफ और टफ को आप 10 से 15 परसेंट और सॉल्व कीजिए और 15 से 20। ओवरऑल टारगेट आपका जो यहाँ पे वही होगा आपका, वो जो मैंने बताया कि आपको पचासी परसेंट या अस्सी परसेंट के समय में आपको पचहत्तर परसेंट सॉल्व कर लेना है। सेकंड गो, सेकंड बच्चे वो होंगे जिनको थोड़े से कुछ सब्जेक्ट कम आ रहे होंगे, उनको पूरा सिलेबस नहीं पता है, पूरा नहीं तैयार कर पाए हैं या पूरा अटेम्प्ट नहीं कर पा रहे, स्पीड भी थोड़ी स्लो है, उनके लिए 10 से 20 है। इजी उनको भी करना है, थोड़ा सा वो स्लो है इसलिए वो समय थोड़ा सा ज्यादा ले लेंगे। मॉडरेट उनको भी करना पड़ेगा तभी आप 70 से 80 पहुंच सकते हो। थोड़ा सा स्पीड का असर आएगा इनके ऊपर तो भी थोड़ा सा यहाँ पे ये पाँच पचपन से पैंसठ परसेंट ले लेंगे इन कंपेरिजन टू इधर, ठीक है। वेरी टफ टू टफ में भी इनका थोड़ा सा क्वेश्चन, अब यहाँ पे इनका नॉलेज और इनकी स्किल थोड़ी सी कम हो जाएगी, ठीक है। तो मैं ये मान रहा हूँ कि इनका थोड़ा सा क्वेश्चन वेरी टफ और टफ का परसेंटेज कम हो जाएगा और 10 से 15 परसेंट का टाइम यहाँ पे ये भी लेंगे। फिर ये भी फिल करेंगे, इनका सेम है, इनका ऊपर का सेम होगा, नीचे में ही ये अंतर करेंगे, 5-10 नंबर का इनको यहाँ से अंतर पड़ता है। अब बात आती है कि ये हर चीज नहीं हो पाती है। एक तीसरी बात यह है कि अगर 60 से 70 परसेंट की अप्रोच करनी है, क्योंकि जैसे अगर आप इंजीनियरिंग सर्विसेज की बात करते हैं तो वहां पे आपको थोड़ा सा मैं ये बोलूंगा 70 से 80 इज गुड, बट UPSC में अगर आपकी एक्यूरेसी अच्छी है तो आपको जबरदस्ती ऐसा नहीं करना है, आपके लिए 60 से 70 परसेंट की अप्रोच अच्छी होती है। UPSC में 50 परसेंट का कट ऑफ है, अगर आपकी एफिशिएंसी अच्छी है तो आप यहाँ पे जाइए। तो आपके लिए क्या अप्रोच होगी, आप आराम से इजी क्वेश्चन भी आराम से समय लेके सॉल्व कीजिए, आपको हड़बड़ाहट नहीं करना है। और हो सकता है आप पूरा ना भी कर पाओ तो आप आठ से अठारह परसेंट में समय करो, वहाँ 5 से 10 में दे रहा था। आप मॉडरेट में भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम लीजिए, वेरी टफ में भी टाइम लीजिए, पचासी परसेंट का समय होगा आपका, फिर रंगिए और अपना बनाइए और फिर आप ये कर लीजिए। अप्रोच आपके लिए सबके लिए सेम होने वाली है। इन जनरल मैंने बोला ना कट ऑफ आपकी 50 से 60 परसेंट की होती है। अगर मैं ये मान लूँ कि ओवरऑल एक्यूरेसी 60 टू 80 होगी कि भाई अगर आप 100 क्वेश्चन करते हो तो 80 आपके गलत होंगे, या अगर आप मैं बोलूँ आठ अस्सी क्वेश्चन करते हो तो आप सॉरी यहाँ पे 80 सही होंगे, मैंने गलत बोल दिया होगा, तो यहाँ पे आपके 65 क्वेश्चन के आसपास सही होंगे। इस एवरेज की एक्यूरेसी से चले तो अगर आपको एग्जाम क्रैक करना है तो बेस्ट strategy मेरे हिसाब से 70 से 80 की होती है। इस जिनकी एक्यूरेसी अच्छी है वो सिर्फ prelims क्वालिफाई करना चाहते हैं IAS वगैरह का, तो 60 से 70 वाले पे भी जा सकते हैं, और नहीं तो 70 से 80 इज बेस्ट, 80 से 90 इज एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, लेकिन ये कुछ बच्चों ही कर पाते हैं जिनका सिलेबस पूरा तैयार हो, ठीक है। अब हम लोग थोड़ा सा बात कर लेते हैं इंजीनियरिंग सर्विसेज, इंजीनियरिंग सर्विसेज की, जिसका मैंने बात किया था, एक एग्जांपल दिखाया, 120 क्वेश्चन का टारगेट मैं बना रहा हूँ 150 में, 3 घंटे का पेपर है, तो कैसे बच्चे को सॉल्व करना होगा, वो ये तरीका होगा कि आपको पहले में 20 से 25 होगा, वो तो मैं एक्चुअली परसेंटेज दिखा रहा था। CIVIL सर्विसेज जो होता है आपका वो 100 क्वेश्चन का होता है, ठीक है। तो वहां पे क्या है कि आप हंड्रेड परसेंट टाइम हंड्रेड क्वेश्चन को आप उस हिसाब से, यहाँ पे क्वेश्चन डेढ़ सौ है तो यहाँ परसेंटेज में अंतर आ जाएगा, तो बीस से पच्चीस कर लो, पैंसठ सत्तर आप मॉडरेट से टफ कर लो नब्बे मिनट में। अगले डेढ़ घंटे डेढ़ घंटे में आपको पैंसठ सत्तर क्वेश्चन करने हैं। शुरुआत के दस पंद्रह मिनट में आपको बीस से पच्चीस क्वेश्चन कर लेने हैं, ईजी वाले ये करने ही करने होंगे आपके। फिर आपको आगे पैंतीस चालीस मिनट में बीस से पच्चीस क्वेश्चन करने हैं और फिर आपको एम आर भरना है और फिर आपको दस से पंद्रह क्वेश्चन का टारगेट बनाना है, इनको साथ साथ रंगते जाना, आपका आराम से एक सौ बीस से एक सौ पच्चीस का अटेम्प्ट हो जाएगा। ये आपकी एक्यूरेसी को मानते हुए, और इसमें आपको मैं मान रहा हूं कि एक सौ बीस में आपका एक सौ पचहत्तर क्वेश्चन सही हो जाएंगे, एक सौ पचहत्तर नंबर आप पा जाओगे। एक सौ ये क्वेश्चन दो नंबर का होता है, उसके अकॉर्डिंग मैं चल रहा हूं कि कुछ क्वेश्चन आपके गलत भी होंगे एक्यूरेसी को देखते हुए। अब थोड़ा सा ऐसे बच्चों की बात कर लें जिनको ये ना लगे कि यार ये तो सिर्फ उनके बारे में बात कर रहे हैं जिनको सब कुछ आता है। जिन बच्चों को थोड़ा सा सिलेबस कम पता है, कम पढ़ पाए हैं, उनके लिए अप्रोच थोड़ी सी अलग होगी, उनके लिए फोर गो अप्रोच होगी। मैंने मल्टीपल गो की बात किया, उनके लिए फोर गो अप्रोच होगी और उनका जो फोकस होगा वो एक्यूरेसी पे ज्यादा होना चाहिए, क्योंकि आप अटेम्प्ट कम करोगे, अटेम्प्ट आपका कम होगा तो नंबर कम आने के चांसेस है, लेकिन अगर एक्यूरेसी अच्छी होगी तो आप नंबर बढ़ा सकते हो। तो आपको पहले गो में आपको भी कुछ नहीं करना है, आपको बस सेम उसके जैसा ही करना है, आपको पढ़ने इस क्वेश्चन से पढ़ना स्टार्ट करना है, आपको स्मॉल और इजी क्वेश्चन को पढ़ना है, सॉल्व करना है। लेकिन अब आपको थोड़ा ये ध्यान देना कि आपके पास समय ज्यादा है, क्योंकि आप कम पढ़े हो तो आप सारे क्वेश्चन नहीं अटेंड कर पाओगे। तो जब समय कम होता है तो पर क्वेश्चन आपका टाइम बढ़ जाता है। तो आपको थोड़ा सा आसानी से केयर के साथ सॉल्व करना, जिससे कि आपका कोई क्वेश्चन गलत नहीं हो। नंबर आपको कम क्वेश्चन में ही बढ़ाना, एफिशिएंसी बढ़ानी है। पहली बात ये, मैं आपको यहाँ पे कोई टारगेट नहीं दूंगा, इसलिए नहीं दूंगा क्योंकि क्वेश्चन पे डिपेंड करता है। अगर आपके पढ़े हुए एरिया से टॉपिक आ गए तो आप बहुत क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो ईजी वाले, और हो सकता है आपके पढ़े हुए एरिया से सिर्फ टफ क्वेश्चन ही आए हो, ईजी किसी दूसरे टॉपिक से आया हो, तो आप शायद इस पहले गो में दस पांच दो तीन क्वेश्चन ही सॉल्व कर पाओ। कोई पैनिक करने वाली बात नहीं, लेकिन आपको एक बार में पांच दस मिनट पूरा पेपर पढ़ लेना है। इससे पेपर का आइडिया लग जाएगा, पेपर का क्वेश्चन का आइडिया कौन कौन कहाँ पे है और आपके टॉपिक से पेपर का क्वेश्चन क्या आए हैं कि नहीं है, वो एक आइडिया लग जाएगा। जो सेकेंड गो की बात करें, आपको पहले कुछ बैक आना है जैसा उसमें आया, लेकिन अब यहाँ पे थोड़ा सा अंतर होने वाला है। आपको सिर्फ पहले वही क्वेश्चन क्वेश्चंस को पढ़ना है और पहले वही क्वेश्चन को पढ़ना है या सॉल्व करना है जो आपके एरिया के हैं। अब आपको सारे क्वेश्चन नहीं पढ़ना है, मतलब क्वेश्चन पढ़ोगे लेकिन उस पर अटेम्प्ट नहीं दो, आप अपने ही पढ़े हुए टॉपिक पर अटेम्प्ट दो। उसको उस वाले मैंने एक बार बोला था, यहाँ पे आपको अपने पढ़े हुए टॉपिक को एक से दो बार दो बार की अटेम्प्ट देनी है। और अगर नहीं सॉल्व हो पाता है तो आपको उस पर स्टार मार्क बनाना है। अब स्टार मार्क करना चाहो या आप ऐसे राउंड कर सकते हो, आप राउंड करो, ठीक है, ये मेरा टॉपिक पड़ा हुआ बस अभी सॉल्व नहीं हो पाया जैसे उस वाले में किया था, और तुरंत अगले क्वेश्चन पे बढ़ जाइए। यहां भी आपको ध्यान देना है कि एक्सट्रीमली टफ या ऐसे क्वेश्चन, एक्सट्रीमली टफ नहीं कहूंगा, एक्चुअली में क्या क्वेश्चन हो सकता है टफ कैटेगरी का भी हो, लेकिन आपने बिल्कुल पढ़ा नहीं है तो आपके लिए वो बहुत टफ होगा। तो कोई बात नहीं, जो क्वेश्चन नहीं पढ़ा हुआ है आपको बिल्कुल और लग रहा है कि नहीं इसमें मैं बिल्कुल अटेम्प्ट नहीं ले पाऊंगा, उसको तुरंत क्रॉस कर दिए, समय नहीं बर्बाद करना।
Do not try to solve unstudied area, और इसको आपको तुरंत ऐसे क्रॉस मार देना है कि ये एक तो एक्सट्रीमली टफ को ऐसे हो गया। अब ऐसे है कि कुछ टॉपिक आपने पढ़े नहीं है लेकिन आपने उसके बारे में सुना है, उस पर कमांड नहीं है, तो उस पर एक तो सर्किल हो गया, एक क्रॉस हो गया, उस पर आप ऐसे डबल टिक मारिए, ऐसे क्वेश्चन पे ऐसे डबल टिक मारिए कि ये थोड़ा सा मेरे लिए मार्किंग है कि मैं बाद में अगर समय बचा तो इस पर एफर्ट लगा सकता हूँ, लेकिन मुझे पहले अपने पढ़े हुए सॉल्व करना है। कोई स्पेसिफिक टारगेट नहीं होगा, मैं बार बार कह रहा हूँ। सेम चीज़ है, आपको पेपर का आइडिया हो जाएगा, आपको ये पता चलेगा आपकी कितनी अटेम्प्ट होने वाली है। अब जो थर्ड गो आपकी होने वाली है वो क्या होगी कि आपको सिर्फ ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं जो डिफरेंटली मार्क किए थे आपने सेकेंड गो में। डिफरेंटली मार्क करने का मतलब मैंने क्या बोला, आपने जो सब्जेक्ट पढ़ा था ऐसे जो मार्क किया था ये वाले को आपको अभी नहीं सॉल्व करना है। थर्ड गो में आपको जो क्वेश्चन आपने रखे थे मार्क फॉर रिव्यू में कि यार ये क्वेश्चन मैं शायद कर सकता हूं, आपको ऐसे मार्क वाले क्वेश्चन को सॉल्व करना जो अनस्टडीड एरिया से हैं, और उस पर एक से दो मिनट, एक से दो बार आपको एफर्ट लगाना, एक से दो बार का आपको एफर्ट लगाना है, ठीक है। अगर आप आंसर के नज़दीक आ रहे हो, पहुंच रहे हो, तो आप उसको सॉल्व कीजिए। अगर आंसर के नज़दीक नहीं पहुंच रहे हो तब आप उसको छोड़ दीजिए। लेकिन आप अब उसके साथ दो मार्किंग किया था, अब आपने उसको तीन मार्किंग करना है, ठीक है। कि अब मैं देखता हूँ बाद में बहुत समय बचा तब आऊंगा, लेकिन तुरंत आप छोड़ दें। अब मैं यहाँ बोलूंगा, यहाँ पे आपका टोटल क्वेश्चन जो है sixty to sixty five percent attempt होना चाहिए। मैं अब अब बोलूंगा, अभी तक मैं टारगेट नहीं दिया था। Sixty to sixty five completed, sorry मैंने एक क्वेश्चन बोल दी। यहाँ पे आपका जो पेपर है का समय पैंसठ परसेंट खत्म हो चुका होगा, इसका मतलब आपको तीसरी गो पैंसठ परसेंट तक में कंप्लीट कर लेनी है। अब आते हैं हम फोर्थ गो की बात करते हैं। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले वो क्वेश्चन सॉल्व करने हैं जो आपने मार्क किए थे सर्किल में कि ये पढ़ा हुआ था, दो बार सॉल्व किया था, नहीं सॉल्व हुआ, इसको सॉल्व करना है। यहाँ भी इसको मैं दो पार्ट में बांटूंगा कि जब आपका, अब आप ये सॉल्व करते रहिए, लेकिन जो ही आपका पचहत्तर से अस्सी परसेंट का टाइम बीतता है तो आपको पेपर को रोकना है और ओएमआर को भरना है। लेकिन इस टाइम तक आपका 85% portion of questions to be attempted, जितना आपको टारगेट था उसका अटेम्प्ट, जैसे कि मान लो जो आपने टारगेट बनाया था साठ से पैंसठ का, तो आपको पचास से पचपन अटेम्प्ट हो जाने चाहिए। टोटल का पचासी परसेंट नहीं कह रहा हूं मैं, जितना आपने टारगेट बनाया था उसका हो जाना चाहिए था। फिर आप ओएमआर को भरिए, जो सेम बात मैंने बताई, और स्टार्ट सॉल्विंग द क्वेश्चंस। अब उसका दोबारा सॉल्व करना है, और आपको कहाँ सॉल्व करना है, जो स्टडीड एरिया के क्वेश्चंस थे लेकिन अभी प्रिपेयर नहीं, जैसे कि मान लो सॉइल का था, अब स्ट्रक्चर आपका बहुत अच्छे से प्रिपेयर नहीं लेकिन बचा, जो मैंने बोला जहां पे आपने तीन मार्किंग की थी उनको आपको सॉल्व करना है और उसको फोकस करना है अच्छे से मार्किंग हो जाए और मार्क क्वेश्चन पे हो जाए और अच्छे से बबल हो जाए, साथ में करना है। टारगेट आपका दस से पंद्रह होगा, बीस से पच्चीस मिनट टाइम है। आपको सेम चीज एडवांटेज है, अटेम्प्टिंग हो जाएगा आइडिया और मार्क की चांसेस कम हो जाएंगी, ये सारी चीजें हो जाती हैं।
इसमें अब देखिए ओवरऑल जो बात ये आई कि आपको फोकस कैसे करना है, डिपेंड करना है कि आपका कितना प्रिपेयर है उस पर आप देखोगे, ठीक है। अगर आपका फुल पेपर प्रिपेयर है तो आप 70 से 80 जाओ, एकदम गुड अप्रोच है। अगर आपका 70 से 75 का परसेंट प्रिपेयर है तो आपका अप्रोच मैंने बताया जब फोर गो वाली होगी। तीसरी चीज मैं ये कहूँगा कि अगर न्यूमेरिकल वाला है तो आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चंस में ज़्यादा फोकस करना होगा, लेकिन लास्ट टाइम में न्यूमेरिकल बहुत गलत होते हैं तो न्यूमेरिकल शुरुआत में सॉल्व कर लीजिएगा। मार्किंग वाली पैटर्न को बहुत ज़रूर फॉलो करना है कि जो सॉल्व हो गया उसको छोड़ दीजिए, जो नहीं सॉल्व हुआ उसको गोला की सर्किल बनाइए, ठीक है, उसको डबल मार्क कीजिए, फिर ट्रिपल मार्क कीजिए, एक क्वेश्चन को पूरा स्ट्राइक आउट कर दीजिए कि किसी काम का नहीं है मेरे। इस तरीके से आप काम कर करके आगे जा सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग थोड़ा सा एक टॉपिक में और बताना चाह रहा था आप लोगों को, थोड़ा समय ज़्यादा हो गया तब भी आप लोग बने रहिए। थोड़ा सा ये है जैसे कि अब मैंने बताया एग्जाम को लेके कि एग्जाम को समझना है। सिविल सर्विसेज के जो बच्चे हैं, आपको मैंने बता दिया कि आपकी जो कट ऑफ है 50 से 60 के बीच में रहती है। पेपर टफ आ गया तो ये बढ़ भी सक, घट भी सकती है, इजी आ गया तो बढ़ भी सकती है, वैकेंसी पे भी अंतर। और इंजीनियरिंग सर्विसेज की भी मैंने बताया कि आपकी 50 से 60 के ही बीच में रहती है। नंबर थोड़े से पेपर ज़्यादा है तो कट ऑफ ज़्यादा दिखती है। इंजीनियरिंग सर्विसेज के बच्चों का थोड़ा सा इसमें मैंने बताया ऑलरेडी कि इसको prelims को सीरियसली लेना पड़ता है क्योंकि इसका नंबर आगे उनका मेंस में काम आता है। इनके लिए थोड़ा सा आ, हम बोल सकते हैं बस इनको क्वालिफाइंग देखना होता है। तो सबसे पहले आप लोग अपनी एक्यूरेसी डिसाइड कर लीजिए। इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक दूसरा वाला वीडियो बनाया तो उसको देखिए, उससे आप टारगेट बनाइए कि मेरा 80 क्वेश्चन में कितना क्वेश्चन सही होता है, उस हिसाब से आपको, क्योंकि आपके एग्जाम में जाके अचानक से एक्यूरेसी बढ़ती नहीं है, वो सेम रहती है और 2% कमी हो जाती है। तो जब आपको अपने एक्यूरेसी का आइडिया रहेगा तो आप कट ऑफ के हिसाब से एक आइडिया बना सकते हो कितना क्वेश्चन अटेम्प्ट लेना है मुझे और उतना सॉल्व करना। लेकिन अगर क्वेश्चन टफ आ जाए, अगर क्वेश्चन टफ आ जाता है तो ऐसा नहीं है कि आपको वो करना है, आपको क्वेश्चन टफ आया तो हो सकता है आपकी अटेम्प्ट कम हो जाए, कोई इशू नहीं है, कट ऑफ भी इस बार की कम हो सकती है। लेकिन टफ आपको ये देखना है कि आपने पढ़ा था कि नहीं। ये कुछ बेसिक बातें थी जो मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस की। आप लोगों को कोई और प्रॉब्लम हो तो हमारे साथ शेयर कीजिए। इसमें एक पॉइंट और मैं ऐड करूंगा, जैसे जब 50 से 60 वाली अप्रोच है या 60 से 70 वाले जो बच्चे हैं उनको अपने कोर एरिया पे फोकस करना है, जो उनकी स्ट्रेंथ है उनको उस क्वेश्चन का टफ हो, एक्सट्रीमली वेरी टफ हो, मॉडरेट हो, इस क्वेश्चन तो से उनके बिल्कुल भी नहीं छूटने चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो आप सबका धन्यवाद अगर आप लोग इतने हमारे साथ इतनी देर तक जुड़े रहे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और भी ऐसे आप लोग जो भी प्रॉब्लम्स हैं हम लोगों के साथ शेयर कीजिए। Thank you.